नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए हम कुछ प्रश्नों को यहाँ पे हल कर लें जो कि असमिकाओं पे आधारित हैं, त्रिभुज की असमिकाओं पे आधारित हैं। तो पहला प्रश्न हमें दिया गया है कि दी गई आकृति में कोण बी जो है वो कोण ए से छोटा है और कोण सी जो है वो कोण डी से छोटा है। दर्शाइए कि भुजा ए डी जो है वो बी सी से छोटी होगी। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि हम त्रिभुज ओ बी ए की अगर बात करें तो यहाँ पे हमारे पास दिया गया है कि जो कोण बी है वो कोण ए से छोटा है और इस वजह से जो इसके सम्मुख भुजा है यानी ओ ए भुजा जो है वो ओ बी भुजा से कम होगी। ठीक है, फिर अगर हम दूसरे त्रिभुज की ओर बढ़ें और इस बार हम यहाँ पे दर्शा देते हैं दूसरा त्रिभुज जो कि ओ डी सी की बात हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है ओ डी सी त्रिभुज की, और यहाँ पे कहा गया है कि कोण सी जो है वो कोण डी से छोटा है और कोण सी के सम्मुख भुजा जो इस त्रिभुज की है ओ डी वो कम हो जाएगी किससे, ओ सी से, और इसको हम कह लेते हैं कथन दो। अब देखिए मैं एक आपको बिल्कुल साधारण सी बात बताऊं कि अगर ऐसे दो तीन से कम है, ये बात सच है ना, और चार जो है वो पांच से कम है, तो आप अगर यहाँ पे इन दोनों ही समीकरणों को योग करेंगे तो देखिए छह भी आपको आठ से कम मिलेगा, है ना। तो इसी प्रकार से हम यहाँ पे कह सकते हैं कि एक और दो से हमारे पास ओ ए और ओ डी का योगफल जो है वो ओ बी और ओ सी के योगफल से छोटा आएगा। और आप जरा चित्र से देखिए तो ओ ए और ओ डी का योगफल जो है वो ए डी है और ओ बी और ओ सी का योगफल जो है वो बी सी है, और इस प्रकार से ये सिद्ध हो गया।
ठीक है, मुझे आशा है आपको ये समझ में आया होगा। एक बार पुनः दोहरा लेते हैं और यहाँ पे जो भी हमें कारण लिखने हैं वो भी एक बार बता देते हैं। तो सबसे पहले त्रिभुज ओ बी ए में हमने देखा कि कोण बी कोण ए से छोटा है और ये हमने कैसे कहा, क्योंकि दिया गया है। और उसके बाद हमने यहाँ पे जो भुजाओं की बात करी वो कैसे, क्योंकि प्रमेय के अनुसार ऐसा है। फिर हम अगर दूसरे त्रिभुज की ओर बढ़े तो फिर से आप देखिए ये बात तो आपको दी गई है और जो हमने असमिकाएं पढ़ी उसके अनुसार ये सत्य होता है, या फिर हम कह लें कि प्रमेय के अनुसार है ऐसा। आपको अगर एग्जाम में इसका उत्तर लिखना हो तो आप प्रमेय के अनुसार लिखने के बाद उस प्रमेय को भी लिख दीजिएगा। और जब हमने इन कथन ए और कथन दो से एक तरीके का परिणाम निकाला तो यहाँ लिख लें एक और दो से, तो ओ ए और ओ डी का योगफल ओ बी और ओ सी से कम आया। और यहाँ पे ये बात कैसे हमने लिख दी, आकृति से देख के, कि आकृति में हमने देखा कि ओ ए और ओ डी क्या है, ओ ए और ओ डी ए डी है और ओ बी और ओ सी क्या है, बी सी है, तो इस प्रकार से सिद्ध हो गया। ठीक है, आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। तो ये प्रश्न हमको दिया गया है कि दर्शाइए कि एक रेखा पर, तो एक रेखा पर एक दिए गए बिंदु से जो कि उस रेखा पर स्थित नहीं है, एक ऐसा बिंदु जो कि इस रेखा पर स्थित नहीं है, जितने भी रेखाखंड खींचे जाएं, मतलब हम यहाँ पर इस बिंदु से इस रेखा पर जितने भी रेखाखंड खींचे उसमें से सबसे छोटा रेखाखंड होगा जो कि लंबवत होगा। यानी कि यहाँ पे ये सारे रेखाखंडों में से सिर्फ एक रेखा की बात की जा रही है, वो है ये कि ये जो रेखा है वो बाकी रेखाओं से छोटी होगी। कौन कौन सी रेखाओं से छोटी होगी? यहाँ पे जैसा कि आपको बताया गया कि ये रेखा मान लीजिए ए है, ये बी बिंदु है, ये सी बिंदु है, ये डी बिंदु है, ये ई बिंदु है। तो हमें सिद्ध करना है कि ओपी जो है वो बाकी सारी ही रेखाओं से छोटी है। किससे किससे? ओ ए से, ओ बी से, ओ सी से, ओ डी से और ओ ई से। ऐसी अनंत रेखाएं होंगी, मगर उसमें सबसे छोटी जो है वही रेखा होगी जो कि लंबवत है। कैसे करेंगे सिद्ध, सोचिए जरा। तो ऐसा सिद्ध करने के लिए हम क्या करेंगे, एक बार त्रिभुज बनाते चलते हैं और ऐसे त्रिभुज जो कि एक भुजा आपके पास ओपी हो, एक भुजा आपके पास कोई और भुजा और साथ में एक भुजा जो है इस आधार पे हो। तो अगर हम ऐसा करेंगे तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले त्रिभुज पी ओ सी में जो OC के सम्मुख कोण है वो OP के सम्मुख कोण से बड़ा ही होगा। आप देख सकते हैं कि ये जो कोण है वो 90 डिग्री से कम ही होगा। तो इस वजह से जो OP भुजा है वो OC भुजा से छोटी होगी, या फिर कह ले OC भुजा जो है वो OP से बड़ी है, है ना। इसी प्रकार से अगर हम एक और यहाँ पे त्रिभुज देखें और इस बार हम एक रेखा खंड खींच लेते हैं जो कि O से D पे हो, तो आइए इसके बारे में देखिए हम क्या कह सकते हैं कि त्रिभुज कौन सा इस बार हम लेंगे, POD में। त्रिभुज POD में आप देख सकते हैं कि OD जो है, OD जो है वो OP से बड़ा है, क्योंकि 90 डिग्री जो है वो इस कोण से बड़ा है, तो उसके सम्मुख OD जो है वो OP से बड़ा है। इसी प्रकार आप अगर और आगे देखें, एक ही दिशा में हम देख रहे हैं क्योंकि वही बात जो है वो दूसरी दिशा में भी सार्थक हो जाएगी कि OE जो है वो OP से बड़ी होगी। और इस बार हम किस त्रिभुज की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं त्रिभुज POE में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फिर से OE के सामने जो कोण है वो 90 डिग्री है, जो कि हर हाल में ही इस वाले कोण से बड़ा होगा, यानी OE भी जो है वो OP से बड़ी है। और इन सारी बातों से हम क्या कह सकते हैं कि OP जो है वो OC से भी छोटी है, वो OD से भी छोटी है और वो OE से भी छोटी है, जो कि हमें ये बताता है कि OP भुजा सबसे छोटी है। और OP भुजा सबसे छोटी किन भुजाओं में है? वो रेखाखंड जो कि बिंदु O से इस रेखा AE पर खींचे गए। तो OP भुजा सबसे छोटी भुजा है किनमें से? OA, OB, OP, OC, OD और OE में से, है ना। तो इस तरह से हमने ये सिद्ध कर दिया कि लंब रेखाखंड सबसे छोटा है, रेखाखंड सबसे छोटा है। और इसके लिए आपने जो भी प्रमेय प्रयोग किए हैं उनको भी आप यहाँ पे जब परीक्षा में उत्तर लिखें तो प्लीज लिख दें कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इनके सम्मुख जो कोण हैं वो इसी तरह से संबंधित हैं, इस वजह से उनकी सम्मुख भुजाओं के बीच में भी ऐसा ही संबंध होगा।